स्मृति नगर में सार्वजनिक नवदुर्गा उत्सव एवं विजयादशमी समिति के तत्वावधान में नवरात्र का उत्सव धूमधाम से मनाया जा रहा है और प्रतिदिन क्षेत्रवासियों और दर्शकों के लिए कुछ न कुछ नया प्रस्तुत किया जा रहा है।
स्मृति नगर में सार्वजनिक नवदुर्गा उत्सव एवं विजयादशमी समिति के द्वारा क्षेत्र के टैगोर उद्यान में इस वर्ष भी नवरात्रि उत्सव विभिन्न आयोजनों के साथ किया जा रहा है। इसी कड़ी में नवरात्र के चौथे दिन समिति के संरक्षक राजीव चौबे की पहल पर क्षेत्र के ही राय परिवार द्वारा महिषासुर मर्दिनी नृत्य नाटिका की प्रस्तुति दी गई। इस नृत्य नाटिका को देखने और सुनने हजारों की संख्या में भीड़ एकत्रित हुई और इसे देखकर सभी मंत्रमुग्ध हो गए और राय परिवार के साथ उनकी टीम की मुक्त कंठ से सराहना की।
चैन वैभव में रहूँगी।
पाखंडी, तुमने देवताओं को बहुत सताया है, चारों ओर हाहाकार मचाया है।
समिति के संरक्षक राजीव चौबे ने अपने क्षेत्रवासियों के लिए प्रतिवर्ष होने वाले दुर्गा पूजा उत्सव में प्रतिदिन कुछ न कुछ नया प्रस्तुत करने का प्रयास करते हैं। यही वजह है कि समिति की महिला सदस्यों द्वारा अनुरोध किया गया था कि समिति क्षेत्र के राय परिवार को इस महिषासुर मर्दिनी नृत्य नाटिका के लिए मंच उपलब्ध कराने की अनुरोध को समिति के संरक्षक राजीव चौबे द्वारा सहर्ष स्वीकार किया गया। समिति के संरक्षक राजीव चौबे ने इस नृत्य नाटिका की प्रस्तुति को लेकर news टीम को जानकारी दी है।
देखिए, ये महिषासुरमर्दिनी का जो नृत्य नृत्य नाटिका जो यहाँ प्रस्तुत की गई, वो स्मृति नगर के ही कलाकारों द्वारा की गई थी। ये नृत्य नाटिका अधिकतर जो बंगला यात्रा के रूप में हम लोग इसको देखते रहे हैं bhilai में, बंगाली पंडालों में, लेकिन हिंदी में अनुवाद करके हिंदी में इसकी प्रस्तुति ये पहली बार हुई है और पहला ही प्रयास था, अनुपम प्रयास था और बहुत शानदार प्रस्तुति की।
धन्यवाद मित्रों। इसके साथ ही आप सभी से अनुरोध करूंगी कि माता जी के भोग की व्यवस्था है अभी भी आप सभी भोग प्रसाद लेकर ही यहाँ से प्रस्थान करेंगे।
इन कलाकारों ने मेहनत की है।
और एक दूसरी जरूरी सूचना, कल इस प्रांगण में गरबा
15 अगस्त से इन्होंने जो है रिहर्सल प्रारंभ की थी और श्री एस के राय, श्रीमती विजया राय, विजया रॉय ने और इनके निर्देशन में पूरी टीम ने काम किया।
का की शुरुआत होने जा रही है, तो सभी लोग शाम को साढ़े छः बजे इस प्रांगण में उपस्थित होंगे और सात बजे से हमारा गरबा आरंभ किया जाएगा।
संस्था द्वारा इनको आश्वासन दिया गया कि हम आपको मंच देंगे और जो भी हो सकता है, जो इनको म्यूज़िक वगैरह जो लगता है उसके लिए जो भुगतान होता है वो, और उसके अलावा जो भी संस्था द्वारा किया जा सकता है, लाइट्स की व्यवस्था और जो स्टेज के लिए अलग लाइटें लगती है ना, नाटक के हिसाब से, वो सारी व्यवस्था संस्था के द्वारा की गई।
जो लोग प्रतियोगिता में भाग लेना चाहते हैं, साढ़े छः बजे के बाद सात बजे के बीच अपना टोकन नंबर प्राप्त कर लेंगे और अपने परिधान में उसे लगाकर ही गरबा करेंगे, ताकि हमारे निर्णायकों को नंबर देने में आसानी हो।
लेकिन बहुत ही सीमित साधन में बहुत ही उत्कृष्ट प्रस्तुति इस टीम ने दी है और ये पहला प्रयास था, अभिनव प्रयास था, इसके लिए इनका साधुवाद है।
माँ भगवती हम सबका कल्याण करे, उन पर हम पर उनका आशीर्वाद बना रहे, इसी मनोकामना के साथ मैं अभी आपसे विदा चाहूंगी।
और ये जो प्रांगण है रविन्द्रनाथ टैगोर उद्यान स्मृति नगर का, निश्चित रूप से स्मृति नगर में स्मृति निर्माण सहकारी संस्था द्वारा कला को, संस्कृति को और खेल को हमेशा ही प्रोत्साहन दिया गया है और आगे भी हम ये करते रहेंगे।
आप सब माँ भगवती का भोग प्रसाद लेकर ही यहाँ से विदा लेंगे।
निश्चित रूप से दर्शकों की उम्मीद बढ़ी है और हमारा दायित्व बढ़ा है।
वाले दिनों में क्या देखने को मिल सकता है?
ऐसे कार्यक्रम करवाने के बाद निश्चित रूप से जब सब एक कार्यक्रम देते हैं तो अगले कार्यक्रम में इससे बेहतर की अपेक्षा होती है दर्शकों को, तो निश्चित रूप से दायित्व भी हमारा बढ़ा है और जो इनकी अपेक्षाएं हैं उस पर हम खरा उतरने का प्रयास करेंगे अगली बार।
सिर्फ इतना ही नहीं, समिति के द्वारा नवरात्र के पूरे नौ दिनों तक विशेष भंडारे का आयोजन भी किया जाता है और इस वर्ष भी प्रतिदिन पंडाल में आए श्रद्धालुओं, क्षेत्रवासियों एवं अपनी प्रस्तुतियाँ देने वाले कलाकारों के लिए भंडारे का आयोजन स्वादिष्ट व्यंजनों के साथ किया गया है, जिसका लुत्फ यहाँ आए हुए दर्शक और क्षेत्रवासी बखूबी उठा रहे हैं। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.